नमस्कार किसान भाईयों सवागत आपका हमारे चैनल किसान डेरी फारम में किसान भाईयों आज के वीडियो में नर्मा का पास के जो ताजा मंडी भाव है लग लग मंडियों के वो आपको बताएंगे अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करें तो किसान नर्मा में हलकी तेजी देखने को मिल रही है ज्यादा तेजी नहीं है सो पचास रुपे के कहीं तेजी है कहीं मंदी है फिलाल अभी तेजी देखने को नहीं मिल रही है क्योंकि नहीं नर्मा जो आ रही है उसमें अभी नमी आ रही है और नमी के कार्ण वो भाव में इतनी त पास के भाव में अगर हम बात करें कि निर्मा का पास के भाव में तेजी जैसे गरेलू बाजार में डिमांड बढ़ेगी इंटरनेशनल स्थर पे इस किदाम कि रहे हैं लेकिन बारतिय कोटन है जो अभी भी महेंगा है उन सट अजार के आसपा सेम सेक्स कोटन वाहिदा उपार कर रहा है अगर इसके साथ में हम बात करें देश के अलग अलग मंडियों की क्या भाव चल रहे हैं तो हरियाना के मंडियों में आदंपर मंडी में नर्मे का बाव 7000 रहा निच्छे का बाव 660 पचास रुपे तक बना हुआ है आगे अगर विवानी मंडी की बात कर दें तो 6400 से 6400 रुपे तक नर्मा का भाव रहा हिसार मंडी में 6820 रुपे नर्मा का बास का बाव रहा किसान भईयों बरवारा में 6900 नीचे का बाव 6300 रुपे चल रहा गिसान भईयों जो लोक्ल नार्मा उसके बाव नीचे के हैं किसान भाई हो आगे अगर हम आपको बताएं रोतक मंडी में नर्मे का भाव 6800-6900 रुपे उपर का रहा पुरानी नर्मा का और नई नर्मा का 200 रुपे कम रहा इसे आगे किसान भाई हो अगर गुजरात की मंडी की बात करें तो गुजरात में सूरत मंडी में 위한 7000 10000 रुपय रहा और गुंडल दिद की बात करें तो गुंडल बाओच चल रहे हैं किसान भायों, राजστतान की मंडियों की अगर बात करें किसान भrench, तो राजस्थान में, जोधपुर मंडिय में नर्मे का भाओर रहा उपर का सातजार एक सोबीस रूपे, और जब पुर मंडियों की बात करें, तो سातजार सीतिन रूपे रहा, नीचे मन्दी की अगर हम बात करें कि सान भाई तो अंवान six घाव के otherda अनौ.. 63 पानि सो से लेके 68 truths नर्मा का भाई बना हुए है.. आगे हम अगर महाराश्ठ्र की बताएं कु राष्टर में नर्मा का पास यह मान के चलो आप 7300 उपर के बाव कुछ उनिंदा मंडियों में रहे और रेगुलर बाव जो है वो अभी चल रहे हैं 6800 रुपे तक के चल रहे हैं निचे में जैसी कवाल्टी वैसे नर्मा के बाव किसान भाईयों तो किसान भाईयों हर रोज ताजा नाजमंडी भाव जानने के लिए और डेरी फारम संबन्दित वीडियो देखने के लिए और इनके पसुपालन लौन से संबन्दित वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें धन्यवाद किसान भाईयों